तो स्वागत है दोस्तों एक पर फिर आप सब का मेरे इस नए ब्लॉग में तो लास्क ब्लॉग में मैंने जहां खतम किया था वहीं से सुरू कर रही हूँ और इस जॉलीवूड में इती सारी चीज़े थी एक्स्प्रोर करने के लिए कि एक ब्लॉग में खतम करमाना मुश्क तो इसलिए मैं तीन चार ब्लॉग में से खतम करूगी उसके लिए माफी चाहती हूँ तो यहां पर मैं आगे बड़ी तो मैंने देखा कि यहां पर सबसे पहले जो आपके इंटरी होगी को काटून करेक्टर के साथ होगी और बहुत सुन्दर इंटीर वाल के साथ होगी औ और सबसे पहले फिर उसके राइट साइड में हैं बच्चों के प्लेइंग वाले एरिया तो प्रियांस तो पूरा एक्साइटेड हो गया था उसे यहीं जाना था और सब चीज बहुत परफेक्ट की गई है फोटोजेनिक है सब कुछ तो आप कहीं भी फोटो कीचाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा तो यहां में हम लोग जैसे बच्चों के प्लेइंग वाला एरिया में घुसे तो मैंने सोचा कि पहले प्रियांस को खिलवा देती हूं थोड़ा हो जाएगा तो फिर हम लोग भी अपना एक्स्प्लोर करेंगे तो प्रियांस इत्ती सारी ची क्या है कि जैसे कि यहां बॉल पूल था स्लाइट्स था जंपिंग था और फिर एर वाले बैक्स के उपर जंपिंग था तो बहुत सारा चीज था तो उसने फिर भी किसी तरह से स्टार्ट किया स्टार्टिंग में तो वो डर किया जैसे बड़े-बड़े बच्चों को कर चुका था अब दिरे-दिरे सब कुछ एक्सप्लोर कर रहा था एक जगा पर थोड़े टाइम के लिए रूख रहा था फिर हम दोनों ऐसे हस्में और वाइफ दोनों घूम रहे हम लोगों कुछ करने को नहीं मिल रहा था प्रियांस तो पूरा बीजी हो गया था लेकिन ह कि आप बच्पन अपना फिट से इंजॉय कर सकते हैं और प्रियांस लेकिन इतनी ज़ादा भीड़ती कि हमें प्रियांस की ओपर भी धियान रखना बहुत जरूरी लग रहा था कि खो जाएगा तो काफी टाइम लग जाएगा और प्रियांस बहुत अग यह जाएगा तो हम लोग अंदर गुज गया था तो हम लोगो तो अंदर जाने में थोड़ा सा सोचना पड़ रहा था कि बड़े बच्चे जाएंगे तो कैसा लगेगा तो इसलिए हम लोगों ने अवोइट किया तो इधर थी इंट्री और यह मैंने ऐसे मॉल वाल में होते हैं यह सब चीजे मैं प्रियांज को लेकर जाती हूँ तो इतना हीूज बड़ा नहीं रहता है फिर उसके बाद हम अश्मेंट भी थोड़ी थोड़ी मश्टी कर रहे थे अच्छा लग रहा था हम लोगों ने टायर वाले जूले पर एक जूला जायरा ऐसा नहीं है कि कोई बच्चे कर रहे सारे बड़े भी कर रहे थे तो हम लोगों ने थोड़ा सा इंज्वाए कर ली अपना बच्पन क्योंकि प्रियांज को अब हान थाने वाला नहीं था तो हम लोगों बोर होने से अच्छा था कि हमें लगा कि थोड़ा सा कर लेते हैं आप टो टाइम है हमारे पास पूरा दि अब से वह जाता था फिर मैंने बोला हस्पेंट को कि मेरे वीडियो बनाओ मैं जा रही हूं स्लाइड करने के लिए फिर मैं चली गई स्लाइड करने के लिए मैंने भी इंटरी बहुत सारे लोग बड़े बड़े बच्चे जा रहे थे यह देखिए बच्चों को हटा कि लगा यह अच्छा एक्सपरियंस था तो अब हमें था कि अब दूसरी चीजे हम लोग एक्सप्लोर करते हैं लेकिन प्रियांश को अब इतना मज़ा आने लगा एक दो फ्रेंड बना लिये थे उसने और उसके बाद उन लोग के साथ खेलने भी लगा था तो उसको यहां से निकालके क्योंकि बहुत सारी चीजे हैं तो हमें लग रहा था कि कोई चीज भी लगता है कि मैं भी यहां से ना जाओ लेकिन हमें था कि नहीं ठीक है बाहर जाके भी इंजॉए करना है और उस टाइम में जब 12 बज रहे थे आराउं तो उस समय धूब भी काफी जादा थी तो हम ये भी था कि प्रियाँच थोड़ा परिशान हो जाएगा धूप में और खेलने के चक्कर में तो खाता पीता कुछ नहीं है बस कहलना चाहता है तो हम बीच-बीच में प्रियाँच को बोल रहते हैं चलो ब्रियाँच बाहर निकलते हैं वह सुनी नहीं रहते हैं इसको अच्छे से प्रियांस ने इंजॉई किया तो वाल देखने में इतना खुप सूरत लग रहा था लग रहा था कि सारे वाल के पास फोटो की क्लिक करवाएं लेकिन धूप इतनी ज्यादा थी कि बहुत ज्यादा ये मतलब चुब रहा था धूप इसलिए हम लोग सोच र यहाँ पर शूटिंग थी ती चल रही थी लेकिन लाइन इतनी नंवी थी कि मेरेसमेंट बिलकुल अगरी नहीं हुए यहाँ पर लगने के लिए ब बोले क्या आगे चलते हैं और यहाँ रही है पर बिलकुल फ्री की शूटिंग आप जतने देर माँ चाते हो shooting चल रही थी और यह सब चीज archeries में अच्छा लगता है मेरे husband को भी करना था बट भीड़ की बज़े से उन्होंने avoid किया उसके बाद यह है फिर से आपको next stage में फिर से यह wall वाला चीज मिलता है जहाँ पे बहुत अच्छे pictures आते हैं यहाँ पे 3D effect के साथ आपको बहुत अच्छे pictures आएंगे तो यहाँ husband सोचा कि नहीं एक डो picture यहाँ बन दी है क्योंकि बहुत अच्छा देखने में wall वाल लग रहा था और यहीं पे आपको शाम में अगर last में end में यहाँ circus का show दिखाया जाता है तो अभी तो नहीं कुछ था अभी सारी चीज़े इधर वाली बंद थी वो शाम में खुलेगी फिर भी husband ने 2-4 pics क्लिक करवाएं और फिर next stage में रीवन से सजा हुआ एक आपको roof मिलेगा जो बहुत सुंदर है और यहाँ पे कुछ games चल रहा था जो पीड था पैसी इसको खेल नहीं सकते है मतलब ऐसी आपको पीव करने पड़ेंगे आगे की चीज़े मैं next vlog में बताऊंगी तब तक के लिए बाइ बाइ